उत्तर प्रदेश में राज्यसभा चुनाव को लेकर सियासत तेज हो गई है और सबकी नज़र रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया पर जाकर टिक गई है। दो दिन पहले ही सपा प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम राजा भैया से मिलने के लिए पहुंचे थे और नरेश उत्तम ने फोन के जरिए akhilesh yadav की राजा भैया से बात भी कराई थी। अब खबर यह आ रही है कि भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी और मंत्री जेपीएस राठौर ने राजा भैया से मुलाकात की। सूत्र बता रहे हैं कि भाजपा राज्यसभा चुनाव को लेकर रणनीति बनाने के लिए राजा भैया के पास पहुंची है। राजा भैया की पार्टी जनसत्ता दल लोकतांत्रिक के पास दो विधायक हैं और इसमें एक तो खुद राजा भैया हैं जबकि दूसरा विनोद सोनकर हैं। अब इन दोनों विधायकों के वोटों को लेकर सियासी समीकरण साधे जा रहे हैं और यूपी में राज्यसभा चुनाव के सियासी गणित को समझ लेते हैं तो सपा के दो उम्मीदवारों का राज्यसभा जाना लगभग तय माना जा रहा है। बता दें कि दरअसल यूपी में पेच तीसरे प्रत्याशी को लेकर फंस रहा है। कांग्रेस से गठबंधन के बाद सपा को एक वोट की जरूरत थी, लेकिन बीच में ही पल्लवी पटेल की नाराजगी से मुसीबत बढ़ गई। कांग्रेस की ओर से भी अभी तक स्थिति स्पष्ट नहीं की गई है। ऐसे में सपा राजा भैया को सेट करने में जुट गई। राजा भैया के पास दो वोट हैं और सपा को इतने की ही जरूरत है, दरकार है उसे। अगर ये दो सीट दो वोट मिल जाते हैं तो सपा का तीसरा प्रत्याशी आसानी से राज्यसभा चुनाव जीत जाएगा, वरना यह मामला बीच में में अटक सकता है। बीजेपी भी आठ उम्मीदवारों को मैदान में उतार चुकी है और इन्हीं सब समीकरण को साधने के लिए उत्तर प्रदेश सपा के चीफ नरेश उत्तम मंगलवार को लखनऊ में राजा भैया के आवास पर पहुंचे थे। दोनों नेताओं के बीच काफी देर तक बातचीत हुई थी और पटेल ने akhilesh yadav से राजा भैया के फोन पर बात करवाए। सूत्र यह भी बता रहे हैं कि हो सकता है कि राजा भैया सीएम योगी से भी मुलाकात करें। देखना है कि विरोधियों को मात देने के लिए भाजपा क्या प्लान बनाती है। राजा भैया और akhilesh yadav की अचानक बड़ी नजदीकी को राज्यसभा चुनाव के नंबर गेम से ही जोड़कर देखा जा रहा है, जबकि बीजेपी ने नामांकन के अंतिम दिन आठवां उम्मीदवार उतार दिया और इससे सपा की तीसरी सीट फंसती हुई नजर आ रही है। सपा को तीन सीटें जीतने के लिए एक सौ ग्यारह विधायकों की वोट की जरूरत है और सपा के एक सौ आठ विधायक हैं, जिनमें से एक विधायक पल्लवी पटेल ने सपा उम्मीदवार को वोट देने से इनकार कर दिया है। समाजवादी पार्टी को राज्यसभा चुनाव में इतनी मशक्कत नहीं करनी पड़ती अगर राष्ट्रीय लोकदल एनडीए में शामिल नहीं होती। खैर, अगर पल्लवी पटेल को हटा दिया जाए तो सपा के पास एक सौ सात विधायक बचते हैं। कांग्रेस के पास दो विधायक हैं। अगर दोनों दलों को जोड़ दिया जाए तो एक सौ नौ वोट होते हैं। ऐसे में अगर राजा भैया की पार्टी सपा को समर्थन देती है तो एक सौ ग्यारह वोट हो जाएंगे और काम बन जाएगा। तीसरी सीट सपा की आसानी से निकल सकती है, लेकिन राजा भैया और बीजेपी नेताओं के बीच भी मुलाकात ने अखिलेश की टेंशन बढ़ा दी है। अब सूत्रों की माने तो समाजवादी पार्टी की ओर से राजा भैया से राज्यसभा चुनाव के लिए समर्थन मांगा जा रहा है और लोकसभा चुनाव के लिए भी उन्हें ऑफर दिया गया है। अटकलें ये भी लगाई जा रही हैं कि राजा भैया pratapgarh सीट से दो हज़ार चौबीस का चुनाव लड़ना चाहते हैं। अगर सपा से गठबंधन होता है तो उनके खिलाफ उम्मीदवार नहीं उतारा जाएगा। तो बहुत अहम हो जाता है कि राजा भैया क्या फैसला लेते हैं, उनका झुकाव भाजपा की तरफ है या फिर सपा की तरफ। आप यह वीडियो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बाकी की खबरों के लिए देखते रहिए Khabarwala24 न्यूज़।